पहली बड़ी खबर क्या है? राहूल गांधी की नियाय यात्रा आज कानपूर पहुंचेगी। राहूल गांधी ने कहा हम नफरत नहीं महबबत की दुकान खोलने आए। किसानों से मस्मूनों से पूचा कि भाई गोश में इतनी नफरत क्यों बेह रही है? और जवाब मिला हजानों लोगों से मिला कि राहूल जी इस देश में गरीब लोगों को लियाय गरी में सकता है। किसान को जोटे भी अपारी को देश में को पुचले को तरफ को आने गराशी को यह रही मिलता है। रहूल ने पेपर लीग का मुद्दा उठाते वे कहा की अमीर के बच्चे बिना पड़ाई ही मार्क ले जाते हैं। लेकिन गरीब के बच्चे के लिए सिर्फ मस्दूरी ही रास्ता है। यूपी के राइबरेली पहुची कॉंग्रेस के निया यात्रा के दुरन राहुल गांदी ने उत्रपरदेश के युवाँ को लेकर विवादित बेया है। राहुल के इस बयान का जवाब दिया केंद्री मंत्री और अमेठी से सांसर स्मृति एरानी ने। उत्रपरदेश के लिए कितना विश भरा है वो उनकी इस अभदर टिपनी से यतीत होता है। राशी के पुन्य भूमी के बारे में और उत्रपरदेश के युवाँ पीड़ी के बारे में जो अब शब्द राहुल गांधी ने कहें हैं। राहुल गांधी ने कौंग्रिस को मजबूत करने के इरादे से नियायात्रा निकाली है। लेकिन आसम के मुख्य मंत्री हिमन्त विश्वसर्मा का दावा है कि नियायात्रा से कौंग्रिस मजबूत नहीं बलकि कम सुरूर हो रही है। नियायात्रा जहां जहां से गुजर रही है कौंग्रिस को जटका लग रहा है।